जी हाँ दोस्तों, हो सकता है कि आपने इस खुशखबरी के बारे में जरूर सुन लिया हो कि राम मंदिर को लेकर खुद प्रधानमंत्री Narendra modi जी ने अयोध्या में ट्रस्ट का ऐलान कर दिया। आखिर राम मंदिर के ट्रस्ट का नाम क्या रखा गया पता है? हम बताएंगे ना इसी वीडियो के माध्यम से। और भी कई सारी बड़ी खबरें दोस्तों राम मंदिर को लेकर, जिसमें राम मंदिर के ट्रस्ट का अध्यक्ष कौन बन सकता है। इसके अलावा राम मंदिर ट्रस्ट की घोषणा के बाद दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी ने क्या कहा, वो तो कहा जो ठीक है, लेकिन राम मंदिर ट्रस्ट की घोषणा पर दोस्तों असदुद्दीन ओवैसी ने क्या बयान दिया है, ये पूरे देश में एक चर्चा का मुद्दा बन गया है। तो आइए दोस्तों आपको फटाफट से बताते हैं इस वक्त में राम मंदिर से जुड़ी सभी सुर्खियों के बारे में। तो दरअसल आपको पता होगा अयोध्या में राम मंदिर बनाने को लेकर मोदी सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार केंद्रीय कैबिनेट ने बुधवार को राम मंदिर ट्रस्ट बनाने को मंजूरी दे दी है। प्रधानमंत्री Narendra modi ने लोकसभा में राम मंदिर ट्रस्ट बनाने का ऐलान किया और इस ट्रस्ट का नाम रखा जाएगा दोस्तों श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र। लोकसभा के अंदर PM मोदी ने इसके साथ ही अयोध्या में सरकार द्वारा कब्जाई गई सड़सठ एकड़ जमीन को भी ट्रस्ट को ही देने की बात कही है। आपकी जानकारी के लिए बता दें दोस्तों, उन्नीस सौ बानवे में, साल उन्नीस सौ बानवे में बाबरी मस्जिद विध्वंस के बाद जब विवाद खड़ा हुआ तो उसके बाद उन्नीस सौ तिरानवे में अयोध्या में विवादित स्थल सहित आसपास के करीब सड़सठ एकड़ जमीन का केंद्र सरकार ने अधिग्रहण कर लिया था। तभी से ये जमीन केंद्र के अधीन थी, लेकिन अब सरकार ने इसको राम मंदिर के ट्रस्ट के नाम कर दिया है। वैसे दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बताना चाहेंगे कि हाल ही में आपको पता होगा दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ने राम मंदिर को लेकर फैसला सुनाया था, राइट। लेकिन क्या आपको पता दोस्तों ये फैसला पिछले कितने सालों से चल रहा था? तो सन अठारह सौ तेरह में अयोध्या में पहली बार विवाद पैदा हुआ था और उसके बाद साल दो हज़ार उन्नीस में राम मंदिर को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया था, राइट। यानी कि तकरीबन एक सौ चौंतीस साल तक कोर्ट में यह मामला चला, विवादित केस रहा और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट के फैसले के अनुसार अयोध्या के अंदर मस्जिद भी बनेगी और मंदिर भी बनेगा, लेकिन अभी जहां विवाद चल रहा है वहां पर राम मंदिर का निर्माण होगा। यह फैसला दिया था हमारी सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट ने, राइट। और उसके बाद से ही मीडिया में खबरों में लगातार ये चर्चाएं चल रही हैं, अलग अलग राजनेता अपनी खुद की राय भी देते रहे हैं और असदुद्दीन ओवैसी भी राम मंदिर को लेकर कई बार चर्चा में रहे, कुछ विवादित बयान भी उनके देखने मिले। लेकिन दोस्तों आज अब इस राम मंदिर को लेकर एक बड़ा अपडेट ये आ रहा है कि प्रधानमंत्री Narendra modi जी ने संसद में खुद Ram janmabhoomi को लेकर मंदिर के ट्रस्ट का ऐलान कर दिया और अयोध्या के अंदर दी जाएगी सुन्नी वक्फ बोर्ड को पांच एकड़ जमीन। तो दरअसल आपको पता होगा दोस्तों नौ नवंबर दो हज़ार उन्नीस को जब हमारे देश के उच्चतम न्यायालय ने राम मंदिर को लेकर फैसला सुनाया था, उसके बाद से ही राम मंदिर के निर्माण का मार्ग खुल गया था और इसके तहत निर्देशों के तहत केंद्र सरकार सभी आवश्यक कदम भी उठा रही थी। इसी बीच अब राम मंदिर ट्रस्ट का भी ऐलान हो चुका है और उम्मीद है बहुत जल्द राम मंदिर का निर्माण का काम शुरू हो जाएगा और हमें बहुत जल्द एक भव्य राम मंदिर अयोध्या में देखने मिलेगा। लेकिन जब आज प्रधानमंत्री Narendra modi जी ने जब राम मंदिर निर्माण के ट्रस्ट का ऐलान किया ना, तो उसके बाद ओवैसी ने उस पर ऐतराज जताया और भाजपा बोली दिल्ली चुनाव से जोड़ना इसको गलत है। हालांकि दोस्तों आपको बता दें राम मंदिर ट्रस्ट पर अरविंद केजरीवाल जी ने खुद बधाई दी है और उन्होंने कहा कि अच्छे फैसलों का कोई भी समय नहीं होता। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने Narendra modi द्वारा राम मंदिर निर्माण के लिए ट्रस्ट बनाने की घोषणा पर बधाई दी, कांग्रेचुलेशन बोला। और इसके अलावा आम आदमी पार्टी के मुखिया अरविंद केजरीवाल ने खुद को आतंकी कहने पर बीजेपी से सबूत मांगे। उन्होंने बीजेपी पर जमकर निशाना साधा और गृह मंत्री अमित शाह को बहस करने की चुनौती भी दी। केजरीवाल ने एक बार फिर बीजेपी पर सीएम का चेहरा न होने को लेकर हमला बोला। और इसके अलावा राम मंदिर ट्रस्ट के फैसले पर तो उन्होंने दिल से बधाई दी और कहा कि अच्छे फैसलों का कोई भी वक्त नहीं होता, कभी भी उनकी घोषणा करें, आज करें या कल करें, खूब घोषणाएं करें। कुल मिलाकर के एक सही राजनेता के तौर पर उन्होंने बधाई दी, अच्छी बात है। लेकिन दोस्तों असदुद्दीन ओवैसी जो है ना, जो कि ऑल इंडिया मजलिस ए इत्तेहादुल मुस्लिमीन के चीफ हैं असदुद्दीन ओवैसी, उन्होंने सवाल उठाया और उन्होंने कहा कि ट्रस्ट का गठन 8 फरवरी के बाद भी हो सकता था, लेकिन संसद सत्र का अंत 11 फरवरी को होना और ऐसा लगता है कि भाजपा सरकार ने फैसला दिल्ली चुनाव की चिंता में लिया, बल्कि ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों। अच्छे फैसले कभी भी लिए जा सकते हैं, खुद दिल्ली के मुख्यमंत्री कह रहे तो फिर क्या दिक्कत है। हाँ, दिल्ली के चुनाव नजदीक आ रहे हैं, आप खुद भी वोट देने जाएं, मैं भी आपको यही कहना चाहूंगा, लेकिन मैं आपको किसी राजनीतिक दृष्टिकोण से ये नहीं कह रहा हूं, बल्कि आप वोट देने जाएं और सोच समझकर सही राजनेता को चुने और बिल्कुल सोच समझकर सही वोट दें। और बाकी दोस्तों राम मंदिर निर्माण के ट्रस्ट को लेकर अगर आप भी खुश हैं तो दिल से इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। इसके अध्यक्ष वगैरह की और कोई घोषणाएं आएगी तो हम आपको DLS news के ऊपर जरूर बताएंगे। फिलहाल अपडेट में बस इतना ही। वीडियो को दिल से लाइक करना और कमेंट बॉक्स में जो कुछ भी आपका दिल करे, जय श्री राम, जय हनुमान, जय हिंद, जय भारत, जय वंदे मातरम, आपका जो भी दिल करता है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। और इस वीडियो को लाइक शेयर करके अगर आप DLS news पर पहली बार आए हैं ना तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना, ताकि आप और हम आपस में जुड़े रहेंगे और रोजाना एक दूसरे के साथ काम की खबरें शेयर कर पाएंगे। Thank you, take care, good bye, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।